हेलो स्टूरेंट्स वेल्कूटू माई नर्चर मैं हूँ कृष्णा कैसे हैं सब लोग मास बढ़िया तो तुले स्टार्ट करते हैं हम लोग फार्मा को ठरपेटिस का चैप्टर नंबर 2D ठीक है ना तो यह फिर बता तो बच्चों में हरवाली बता जाता हूं यह जो चीज बताई का स्रेवास उसमें 2D 2E करके हैं बुक्स वागरा कुछ बच्चों ले रखी है तो वहां पर क्या है 123 करके दे रखा तो चांफ्यूज यह कंफ्यूज ना हो ठीक है ना करें तो टूडी आने की हैडिंग हमरे पास क्या है सेंटल नवर सिस्टम इसी सेंटल नवर सिस उनके सेंटल में कंडक्शन होता है वह नीरोहिमोरल ट्रांसमिशन वाला जो केस हमने पड़ा था फार्मकलोजी में ठीक है जो मैसेश ट्रांसफर होने का या कैमिकल किस्तरह से मैसेश ट्रांसफर करते हैं तो पूरा प्रॉसेस दिमाग में रखना है फिर पढ़ोगे केमिस्ट्री में एंटी कंवल्जेंट जो पड़े थे वहां पर कहीं नगा इस पार्ट को हमने थुरा सा कवर किया हुआ है तो सारी बातों को मिक्सप करके चलना है साथ लेकर चलना है और साथ पड़ते हुई भी चलना है ठीक है ना क्यूंकि फूचर में एक्जिट एक्जा होते हैं जो हाथ पार, मुव करते हैं इस तरीके से है थीकिलेप्स है तो एक दिमागी बिमारी है दिमाग के जो सेलों होते हैं नीड उनकी problem की वज़े से create होती है क्योंकि हम पढ़ क्या रहे है central nervous system तो तो क्या दिखा हुआ introduction में अगर हम बात करें तो definition में epilepsy is a common serious neurological condition neurological मतलब neuron से related है किस से related है neurons अब मैं यह मत करना neuron नहीं पता neuron cells where there is a tendency to have seizures that start in the brain seizures कहां start होते है brain में start होते है जिसके विसे फिर हाथ पर जो यह जो बहारी लक्षन आते है convergence वगएर वो एक अलग बात होगी वह जो दौरा पढ़ना हमारा कहां start होता है दिमाग में start होता है ठीक है the cause of most cases of epilepsy is unknown जो मिर्गी को दौरा होता है दौरे पढ़ते हैं उसके कई बार जो कारण होते हैं हमारे पास जो दौरे पढ़ते हैं उसके जो कारण है ज्यादातार unknown है हमको नहीं पढ़ता क्या कारण है कि क्यों ऐसा हो जाता है not all seizures are due to epilepsy जितने भी दौरे पढ़ते हैं वो epilepsy नहीं होते है seizures can happen from many different reasons seizures कई वज़े से पढ़ सकते हैं such as diabetes की वज़े से पढ़ सकता है heart condition की वज़े से पढ़ सकता है here when we use the term seizure लेकिन यहां जब हम बात करेंगे कोई हम क्या पढ़ रहे हैं central nervous system तो इसलिए हम diabetes और heart की बात नहीं करेंगे लेकिन हां इस condition की वज़े से भी seizure पढ़ते हैं दौरे पढ़ते हैं यहां पर जब हम seizure की बात करेंगे we mean epileptic seizure हम यहां पर जब भी बात करेंगे तो इसका मतलब epileptic seizure ही होगा किसी और वज़े से seizure का हम नहीं पढ़ रहे हैं आपर बास अंज में आ रही है कि मोस्ट कॉमन डाइप 60% आफ सीजर्स आर कनवल्जिफ ना कनवल्जफ होते हैं इसलिए हम लोग क्या पढ़ रखा हम लोगों ने एंटी कनवल्जफ ड्रग पढ़ रखी हैं पढ़ रखी हैं एंटी कनवल्जफ ड्रग ठीक है ना तो चीजों को साथ लेकर चलना है करके चेक कर सकते हो जो कि हम लोगों पढ़ रखा है ठीक है कोई बार-बार चीज़ों को पूरा-पूरा डेटेल में जाने से क्लेक्शे हमारे बहुत लंबे-लंबे हो जाएंगे कि अल्रडी हम तुझे को डिसकस कर चुके हैं ऑफ दीज इन में से यह जहातर केस कौन से है अगर भर इन करना हम ब्रीन की डोबात होते हैं यह अससरों डोनो चाहिं के स्वेकते हैं चेँज सानकुट से आं तो चाहिए हम लाख जोनला प्राद ऑक जान वा दोनों में थिह कि बाइक थो प्रोग्रेश टू जा लिए बाद में क्या होगा वह ज्यानलाइश फिंदर हो जाएगा धिरे पहले एक अफेक्ट होगा दिरे फिर फिर दोनगे याने कि जो फोकल का शीजर है वह बाद में जा कर के generalized seizure में बदल जाएगा कुछ नहीं है generalized seizure का मतलब brain के दोनों part effect हो रहे है focal seizure का मतलब brain का एक part effect होता है कि लिए रहे बाते हैं कुछ नहीं है ठीक है अब आगे आते हैं okay the remaining 40% of seizures are non-convulsive और 40-60% convulsive होते हैं जो 40% convulsive नहीं होते हैं उसमें हाथ पैर मुझे रहा है जो convergence होते हैं वो नहीं पाए जाते हैं ठीक है देर सिक्स में टाइप सो जर्न जर्नलाइज सीजर के छे में टाइप है tonic clonic seizure tonic seizure clonic seizure myoclonic seizure absence seizure tonic atonic seizure पता होना चीए कि छे टाइप होते हैं ठीक है just for knowledge यहां से question आनिक संभावना कम है हमें क्या पता होना चीए एक तो definition seizures होते हैं ठीक है दिमाग में set कर लो seizures क्या होते हैं एक तरह के दोरे हैं ठीक है और उनकी भी छे टाइप की अब छे टाइप हमने कैसे डिफाइन कर दिया क्यों ब्रेन के जिस पार्ट से पड़ेगा जो पार्ट ब्रेन का अफेक्ट होगा हमारी बॉड़ी का वो पार्ट अफेक्ट होगा तो देखो क्या होता है जब tonic clonic seizure पढ़ता है इसे हम ग्रैंड मल सीधर भी कहते है ठीक है ओकर विद कॉंट्रेक्शन ओफ लिम्स जो लिम्स है हमारे हाथ पर रों कॉंट्रेक्ट करेंगी इस तरीके से फॉलवड बाइद एक्स्टेंशन बाद में ऐसे हो जाएंगे और विद आर्किंग ऑफ दा बैक और हमारी पीटा रहता है तोनिक फेज जब यह एंठन आती है उसको हम टोनिक फेज कहते हैं दा क्राय में भी हर्ट एक रोने जैसी आवाज आ सकती है द्यू तो दे ओट्रेक्शन ओफ दा चेस्ट मसल्स जो चेस्ट मसल्स होती है ठीक हो कॉंट्रेट करते हूं बहुत जबर्दस तरीके से अब हाथ पर ऐसे हिलना स्टार्ट हो जाते हैं इन दा यूनिशन यूनिशन मतलब एक साथ एक साथ हिलेंगे ठीक है और इसको हम लोग कहते हैं टोनिक फेज तो इसकी डेफिनिशन ज़रूरी नहीं है केवल समझ लो कि टोनिक टोनिक सीजर जो हम लोग इस तरह से तिर्च सीजर की बात करूं प्रेड्यूस कॉंस्टेंट कॉंट्रेक्शन ऑफ तो पर्सन ऑफन टर्स ब्ल्यू एज ब्रीथिंग इस टॉप निला सा पड़ जाता है क्योंकि सांस से में रुक जाती है क्लोनिक सीजर में क्या रहेंगे हाथ पर शेक करेंगे यूनिशन एक साथ ठी ठीक है एक ही उसमें कैते हें एक फ magazine after the shaking has stopped it may take 10-30 swimming for the person to return the normal जब हो जाइग जाएगी तो कम से कम 10 ahh's be उसको normal आने में थीक है फिर कहारा हूं यह नहीं है लिकिन समझना है tonic clinic combined है tonic tonic khevel होगा clonic seizure clonic condition दिखाए पड़ेगा then myoclinic involve spasmo of muscles ठीक है अब दोगे यहाँ पर muscle का contraction एक अलग है और यह muscle का spasmo हो रहा है in either a few areas all over पूरी body में ठीक है या कुछ हिस्सों में क्या होगा spasmo होगे एक attency होगी ठीक है attena देखो यह होगया contract करना और एंठना होता ना कि मतलब जो हाथ पर कई पर एंठते हैं एंठन पता ना कई बार जब शरीर का एंठना एक अलग चीज़ होती है और यह contraction एक अलग चीज़ होती है तो यह spasmo मतलब होगया शरीर की एंठन absence seizure इसे प्लिंक करेंगी ठीक है वो इसमें दिखाई पड़ता है एंटोनिक seizure ठीक है involve the loss of muscle activity यहां पर muscles अपना काम करना छोड़ देती है for greater than one second एक से जाए टाइम के लिए दिस ATP के लिए उक्कर on both side of the body और जनरली यह body जाए मसल से अपना काम करना छोड़ देंगी ठीक है ना तो यह होगे हमारे पास टाइब के है जनरलाइज seizure की variety हमारे पास है ठीक है seizure किसने type के होते हैं उनके बारे में कहानी थी यह ठीक है इनको यहां पर याद नहीं करना है अब याद करने वाली चीज़े यह आं से आ जाएंगी की इति लोजी की बात करें बैनका पाट अफेक्ट हार रहा है ना तो यहां जैसी बात है क्या हुआ होगा या तो है दिंजरी हुई होगी इस ट्रोक और ब्रेइन हैम रेज imagery क्या होता है इस ट्रोक होता है चैनसbell में खूं की प्रोलांग पीरियड अब होता क्या है कई ब्लॉकिज खुल जाते हैं तो सप्लाइच चालू हो जाती है लेकिन लंबे समय तक अगर ब्रेन के किसी हिस्टे को परियाब तो ऑक्सिजन ना मिले ठीक है सच चैस इन बर्थ ट्रॉमा पैदा होते वक्त ठीक है कार्डियक अरेस् ब्रेन में ऑक्सिजन के सप्लाइब ब्लड के सप्लाइब रुकती है तो ऑक्सिजन के सप्लाइब भी रुक जाती है इस केस में अपने को क्या गया है यह एपिलेप्सी हो सकती है ब्रेन में इंफेक्शन हो जाए फॉर एक्जांपल मेनेंजाइटिस जो एक बिमारी है इन हो सकता है नीरॉंज्स वगरा क्या हो डिजनरेट होना स्टार्ट हो ठीक है нед schreiben यह कारण है एपिलेप्टिक होने में अब पैस्रूदेस की बात करें तो देखो ज़रा I कैंजमेंट हो सकती है ठीक है जैदेटिक में क्या है ऐंजलन सिंड्रॉम हो सकता है ते टीभलस हो सकती है और नीरो आप एसे जेनेटिक कंडिशन नियूरल कंडिशन जैरेब्र ऐसे लिख करके ब्रेकर न बंद करके और फिर सीधा आरो नीचे लेकर आ सकते ओ तुझे ना मैंने स्थिर्स लाइन में लिख दिया है चौई से तुम्हारे पाद दैन नियूर्ल कंडिशन हो सकता है जिसमें रिख्षे यह बिमारियां दे रख़ी हैं सेब्र वसक्यूलर जो भार अपर उसकी वसक्यूलर कंडिशन में दिख्कता सकती है ज्वेंटर याने कि जो एक्रेटेटिव वाली वाली कंडिशन वह यहां आ रही है नियोप्लास मोँ सकता है मेटा वालीक ब्रेइन की जो रीक्षन सो रही है पाइब कोई प्रॉलम आ जाए निरो डीजनरेटिव अलजीमर डीजीज ठीक है ना नीरो डीजनरेटिव हमने पढ़ा था ला condition में क्या होगा damage to brain brain क्या होगा damage होगा ठीक है and subsequent alternation of neural circuitry जो nerve का circuit है nerve का circuit जो एक तरह circulation message भेजने का वो क्या हो जाएगा alter हो जाएगा बदल जाएगा अब जैसे ही brain damage होगा और neural circuit हमारा break होगा या उसमें गरबड आएगी तो क्या क्या चीज़े होंगी neurotransmitter imbalance हो जाएगा neurotransmitter समझते हो ना pharmacology में पढ़ा है हम लोग ने इंक्रीज़ इंफ्लमेटरी cytokines ठीक है जो इंफ्लमेटरी cytokines है वो brain में बढ़ जाएगे जो chemical होते हैं आल्टर नीरोजनेसिस ठीक है ना जो नीरोजनेसिस होती है वह बगड़ जाएगी नीरोजनेसिस नीरोण का synthesis जो है आएन चैनल एंड रिसेप्टर डिस्फंक्शन जो आएन चैनल रिसेप्टर होते हैं वह अपना काम प्रॉपर नहीं कर पाएंगे यह सब्सक्शन होती हैं यह सारी कंडिशन का क्डिशिंगेस नीपर क्या करेंगी सब्कुपर और पर इस नहीं कि होते हैं उनको 10-10 क्या करते हैं अरे जी सिंगनल होता है प्लस माइनस वाला है यानि कि जो मैसेज भेज जा रहा है सब्सक्राइब पहले चल रहा था अब एकदम से पांसों पांसों ग्रूप में वह मैसेज भेज रहा आगे तो क्या होगा बहुत तेजी हो जाएगी जिसकी से रिक्रेंट यानिगे बार बार चीज़र आता इसी कौर लोग कहते हैं अपिलेप्टिक शीजर यानि कि दौरा अग्दम से एक हुआ तुरंथ फिर तौरंथ उया तब एक दम से ठीक है ना तो यह इस तरीके से हमको देखना कि ultimately क्या है brain के अंदर दिक्कत आई है तो pathogenesis किस तरीके से क्या होता है इन में से कोई यह condition है जो यह बदलाव लेके आती है ठीक है ना brain को damage करती है इतना भी लिख सकते हो damage to brain अगर दिक्कत आज रखने में brain damage होगा तो neurotransmitter imbalance हो ज हो सकती है this is the pathogenesis ठीक है ना अब इसमें देखो intracranial सारे terms में पहले discuss कर चुका हूँ मैं उम्मीद करता हूँ कि सारे terms को बार बार एक एक term को explain करना बड़ा impossible सा रहेगा क्योंकि दो 10-15 minute का lecture है वो नहीं तो फिर आदा आदा पॉन-पॉन घंटक हो जाएंगे ठीक है ना त यह सारी बिमारिये हैं तो यह सारी बिमारिये है क्योंकि genetic susceptibility यह एक दो तीन चार चार रही बिमारिया है किवल पढ़ लो इनकी नहीं जानना या तुम लोग केवल ऊपर उपर की heading genetic susceptibility नियोरल डैमेजघ इसे और अफेक्ट अधर record है हटा तो यहाँ पर हट रोमा याद कर neurons क्या करते हैं degenerate कर जाते हैं ओके इसके बाद यह हमारा pathogenesis हो गया अब कुछ खास बचता नहीं हमारे पास ट्रिनिकल manifestation types of manifestation motor की बात करें motor का मतलब जो हमारी motor activity जो हमें यह मेरा हाथ मेरे control में सब क्या हमारी motor activity जर्किंग ऑफ एक्स्टिमिटीज है ना हाथ पैर यह इस तरह से जर्क जटके से लगते हैं जर्क लगते हैं सुमेटो है epigastic इसके उपर का यहां sensation से होते हैं ठोड़े से ठीक है ना यहां पर क्या होता है देखने का जो फिनोमेना होता है जो हम देखने वाला चीज़ों होती हो तो इसी बदल से जाती है हो जाती है चेंजे सकता है ब्लेंट प्रैसर चेंज जाएंगा हार्टेट यहाँ बदल जाएंगी डिस फेजिया यह दूसरी दुनिया में है cognitive symptoms में क्या जाईगा dream stage हम लोग psychologist साम नहीं पाते हैं situations of on reality सामने कुछ चीज है कि नहीं है हमें समझ में नहीं आती है cognitive है ना cognitive क्या होता है हमारा तरक करने क二 चम्मता होती है affective symptoms डर लग सकता है प्रेश न आ सकता है गुसा प्रूसकते हैं तो ये तमाम इसमें क्या है ने पास कि लिए रभाज तया विजूल Source क्लिय। असका मतलब उसे अपिलाप्यस्टी वाला तो इस ट्रक्चार थे विजूरा जक्ष तेटरी क्या हो गया अपना और फैक्ट्री हो गया सुने वाला डूकी होगा टेस्ट मुंवें पुछ है नी तरह तो एक तरह का है क्या है कि हम कुछ मीठासा खा रहे हैं या जो भी कुछ है तो तुमाम चीछलेंस उनमें से कोई भी प्षार से पांट तुम्हें याद कर लेनी है ठीक है सारी याद करने यह पार्ट ज्यादा इंप्पॉर्टेंट है आटनोमिक में क्या होता है साइकिक में क्या होता है ऐसे करके याद करने की जरूरत नहीं है is clear-net then non pharmacological management non pharmacological यानिकी सब को पता है lifestyle थो चेंज करएंगे फुटे नहीं ऑवाइडेंस ऑफ एक्सेसिव अल्कॉल कंजप्शन अल्कॉल वगारा नहीं पीनी है साइकलोजिकल प्रोच की बात करें तो टेक्निक टू अबॉट सीजर और रिडियू सीजर फ्रिक्वेंसी फॉर एक्जांपल ऑवाइडेंस कौन टेक्निक है अवाइड कर आनेवाला है यांँ वहां निकल जाँ ठीक है chúng topics वहाला ही हमारे सीजर बंदनी वाली है छलता है अब यह होनेवाला तरपी चीजों को टालने वाले थेरपी होगी प्रमोशन ओफ एमोशनल वेल बिंग एक एमोशनल सपोर्ट कहलो जैसे की योगा बगारा करना है रिडक्षन और साइकिक को मॉर्बिडिटी साइकिक बीमारी है जैसे की चिंता है डिप्रेसिन यह सब चीजें से बचना है ठीक पढ़ने वाला होता है दोरह पढ़ने वाले होता उससे पहले वह भॉकना चाल्व करते है ऐसा होता है और वह सब्सक्राइब कर बिहुति तरफिया यहां पर लिखा होगा ठीक को और लिविं भी विए ठीक्निक जो हमआरा ऐसी धैरप्र इस से कि हमारा जो सोचने समझने ऐसको थोड़ा सा मजबूथ किया जाता है यहां पर मैस्द कि जा रही साइको थैरिपी एजूकेशन लिए क्या चीजे कुरूर के कही तो यूंस कलासिफिकिएचन उप anti-convergent from pharmacology ठीक है ना anti-convergent drugs जो आपने पढ़ रखे हैं वहाँ से pharmacology उनको use कर सकते हो otherwise ठीक है या तो direct drug का नाम इस्तेमाल कर लो या लिख सकते हो simple complex secondary generalized में phenytoin gabapentin जो तुम्हें याद है कारवाजपीन ठीक है ना phenobarbital then tonic clonic या tonic clonic में यह लिख लो tonic myoclinic a tonic या absence में क्या है ethoxymide absence type का जो हमारा generalized seizure है कुछ याद नहीं करना है तो यह चार्ट रग याद कर लो इधर पे एक दो तीन चार पांच यह ना वैल प्रोएट लेमट्रीजीन टोपी मेट फैल्बामेट जोनी जोनिसामाइट और लेवी ट्रसीटाम तो उसके बेटर है जो तुमको यहा से ले लो और यहां से लेगा आएं लो जैसे लैवा इन्टर्ण का हमलोग इस्ते आगा है के लिए हैं फार्मकलोजिकल मनेजमेंट आयाता है आपने पास कि कि उक्सेर अपना खत्म हो जाता है है तो ध्यान देने वाली यहां बात क्या है यहांपर मैंने हमीशा बतात है म kleinen चीज़ क्या होती है तो चुरूजे पैफमजेनेसिस होती है इसको चाहा तो और simple कर सकते हो ठीक है ना जो मैंने उपर 5-6 देता हूँ उसमें एक या दो ही लिक्र करके किसे क्या effect आ रहा है वो एक अपना flow chart बना करके त्यार कर लेना है और कही ना कहीं जो फार्मकलोजिकल अप्रोच है वो अगर तुमको लगता है पहले पढ़ रखा है हम लोग ने तो कर सकते हो ठीक है ना तो सबसे बड़ी चीज division करना है और पढ़ाई करनी है all the best